भारत के ग्यारहवें और देश के पहले मुस्लिम मुख्य न्यायाधीश एम हिदायतुल्लाह को आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख रहे होंगे। इनका पूरा नाम क्या है? मोहम्मद हिदायतुल्लाह। और आप देखिए इन्होंने देश के कार्यकारी राष्ट्रपति के रूप में भी काम किया है और भारत के छठे उपराष्ट्रपति के रूप में भी इन्होंने काम किया है। तो आज हम लोग इनके बारे में एक सामान्य जानकारी देखेंगे। इन्हें आप, इनका शॉर्ट में नाम है एम हिदायतुल्लाह कहते हैं। देखिए आप लोग देख रहे हैं। तो अगर हम लोग इनके जन्म की बात करें तो इनका जन्म 17 दिसंबर 1905 को नागपुर महाराष्ट्र में हुआ था। कहाँ हुआ था? नागपुर महाराष्ट्र में हुआ था। एक बार आप लोग महाराष्ट्र को देख लीजिए। देखिए हमारा प्यारा भारत आप लोगों को दिखाई दे रहा है। यहां आप लोग देखेंगे कि महाराष्ट्र आप लोगों को दिखाई दे रहा है। ये महाराष्ट्र है आपका। मुंबई इसकी राजधानी, इसकी सीमा आप देखिए गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, कर्नाटक, गोवा से लगती है। और आप देखेंगे कि इसे राज्य कब बनाया गया था? 1 मई 1960 में इसे राज्य बनाया गया था। वर्तमान में विधानसभा में 288 सीटें हैं, विधान परिषद भी है जिसमें अट्ठा-, 78 सीटें हैं, राज्यसभा में 19 सीटें हैं, लोकसभा में 48 सीटें हैं। 3,07,713 वर्ग किलोमीटर में आपका महाराष्ट्र फैला हुआ है। तो महाराष्ट्र में इनका जन्म होता है। इनके पुरखे मूलतः बनारस के रहने वाले थे। बनारस यानी कि उत्तर प्रदेश की बात हो रही है। उत्तर प्रदेश को आप लोग देखना चाहें तो देखिए उत्तर प्रदेश है, लखनऊ इसकी राजधानी, अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगती। राज्यों में बिहार हो गया, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड से लगती है। और केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली से लगती है। 8 राज्यों से लगती है और एक केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली से लगती है। विधानसभा में 403 सीटें हैं, विधान परिषद है जिसमें 100 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, लोकसभा में आपको 80 सीटें देखने को मिलेंगी। राजनीति की दृष्टि से काफी महत्वपूर्ण है आपका उत्तर प्रदेश। और आप देखिए इनकी गिनती शिक्षित विद्वानों में होती है इनके परिवार की, पुरखों की। और इनके दादा श्री मुंशी कुदरतुल्लाह बनारस में वकील का पेशा संपादित करते थे, जबकि इनके पिता खान बहादुर हाफिज विलायत उल्लाह आईएसओ मजिस्ट्रेट मुख्यालय में तैनात थे। उनके पिता काफी प्रतिभाशाली थे। वो प्रत्येक शैक्षणिक इम्तिहान में प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण होते थे। वे एक अच्छे ख्याति प्राप्त कवि भी थे जो विशेषता उर्दू में अपनी कविताएं लिखते थे। और हिदायतुल्लाह को उनकी कविताओं से बड़ा लगाव था। और हिदायतुल्लाह के बड़े भाई मोहम्मद इकरामुल्लाह एक विद्वान और स्पो-, स्पोर्टमैन थे और इसके साथ वे उर्दू कविताओं में भी विद्वान थे। तो आप देखते हैं, कह सकते हैं आप लोग कि इनका पारिवारिक बैकग्राउंड काफी पढ़ा लिखा था।
श्री हिदायतुल्लाह का परिवार शिक्षा से रोशन था और उसके महत्व को भी समझता था और 1922 में रायपुर की गवर्नमेंट हाई स्कूल से प्रारंभिक शिक्षा पूरी करने के बाद हिदायतुल्लाह नागपुर के मॉरिस कॉलेज में दाखिल लिया इन्होंने और जहां उनका नाम निर्देशन 1926 में फिलिप्स स्कॉलर के लिए हुआ। 1926 में जब वे ग्रेजुएट हुए यानी कि डिग्री उन्होंने ली तो उन्हें मालिक गोल्ड मेडल से सम्मानित किया गया। किससे? गोल्ड मेडल से सम्मानित किया गया मोहम्मद हिदायतुल्लाह को। इसके बाद हिदायतुल्लाह 1927 से 1930 तक कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में पढ़ने लगे और वहां से उन्होंने बीए और एमए की डिग्री हासिल की। यानी कि आप लोग कह सकते हैं कि काफी पढ़े लिखे भी थे, विदेशों में भी इन्होंने पढ़ाई की। वहां पढ़ते हुए वे मेरिट विद्यार्थियों की सूची में दूसरे स्थान पर आए और इसके लिए 1930 में उन्हें गोल्ड मेडल भी दिया गया था। इसके बाद उन्हें फिलीपींस यूनिवर्सिटी से एल एल डी और भोपाल यूनिवर्सिटी और काकतीय यूनिवर्सिटी से डी लिट अवार्ड से सम्मानित किया गया था। जबकि कैम्ब्रिज में हिदायतुल्लाह की नियुक्ति उन्नीस सौ उनतीस में इंडियन मजलिस के अध्यक्ष के रूप में की गई थी और वहीं उन्होंने इंग्लिश और कानून की शिक्षा प्राप्त की और 1930 में उन्होंने बैरिस्टर इन लॉ का स्थान काबिज किया। फिर आप देखिए 5 मई 1948 को श्री हिदायतुल्लाह ने पुष्पा शाह से शादी की थी जो हिंदू धर्म की थी। पुष्पा अच्छे खानदान से थी और उनके पिता N A A N Shah Akhil Bharatiya income tax appellate tribunal में थे और इस विवाह को काफी सम्मान भी मिला था। उनका बेटा किनका? एम हिदायतुल्लाह का बेटा अरशद हिमायतुल्लाह भारत के सुप्रीम कोर्ट में एक वरिष्ठ काउंसिल के पद पर भी काम किया है इन्होंने। अब बात आती है मोहम्मद हिदायतुल्लाह के करियर की, तो आप देखिए ग्रेजुएशन के बाद हिदायतुल्लाह भारत वापस आए और उन्होंने खुद को 19 जुलाई 1930 को नागपुर के बरार और मध्य भारत के हाईकोर्ट में अधिवक्ता के रूप में दाखिल दाखिल करवाया। 12 दिसंबर 1942 को नागपुर के हाईकोर्ट में उनकी नियुक्ति सरकारी वकील के रूप में की गई थी। 2 अगस्त 1943 को वे वर्तमान मध्य प्रदेश के अधिवक्ता बने और फिर वो समय कुछ समय बाद 1946 में उनकी नियुक्ति हाईकोर्ट के अतिरिक्त जज के रूप में की गई थी। फिर उस समय आप देखिए मध्य प्रदेश के सबसे युवा अधिवक्ता के रूप में भी वो प्रसिद्ध रहे। फिर आप देखेंगे कि 24 जून 1946 को हिदायतुल्लाह की नियुक्ति मध्य प्रदेश के हाईकोर्ट के अतिरिक्त जज के रूप में की गई थी और 13 सितंबर 1946 को उनकी नियुक्ति फिर हाईकोर्ट के परमानेंट जज के रूप में की गई थी और 3 दिसंबर उन्नीस सौ चौवन को नागपुर में चीफ जस्टिस के रूप में उनकी नियुक्ति की गई थी और उस समय वे मध्य भारत के सबसे युवा अधिवक्ता थे। और 1 दिसंबर उन्नीस सौ अंठावन को उन्हें ऊंचा पद देते हुए उन्हें भारत के सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस बनाया गया। और उस समय वे भारत में सुप्रीम कोर्ट के सबसे युवा चीफ जस्टिस थे। और देखिए सुप्रीम कोर्ट की बात करें तो आप देखते हैं कि हमारी सर्वोच्च अदालत है और एक संवैधानिक संस्था है। संविधान के अनुच्छेद 124 के तहत इसकी स्थापना की बात की गई है। सुप्रीम कोर्ट की स्थापना 28 जनवरी 1950 में हुई थी और इसमें जो न्यायाधीश रहते हैं ना, उनकी सेवानिवृत्ति की उम्र पैंसठ साल रखी गई। ये आप लोगों को जरूर याद रखना चाहिए।
और देखिए मुख्य न्यायाधीश की अगर हम लोग बात करें तो राष्ट्रपति एक तरह से आप देखिए कि कौन उसे क्या दिलाता है, उसे आप देखते हैं कि कौन शपथ दिलाता है। एक तरह से आप लोगों से एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ये आप लोगों को मालूम होना चाहिए। इनकी नियुक्ति भी राष्ट्रपति साहब करते हैं और आप देखते हैं कि शपथ भी वही दिलाते हैं राष्ट्रपति साहब, ये आप लोगों को मालूम होना चाहिए। तकरीबन 10 साल तक जज के पद पर रहते हुए सेवा करने के बाद 28 फरवरी 1968 को उनकी नियुक्ति फिर चीफ जस्टिस के रूप में की गई थी, मुख्य न्यायाधीश के रूप में इनकी नियुक्ति की गई थी। और आप देखते हैं कि तब वे भारत के पहले मुस्लिम चीफ जस्टिस बने थे, पहले मुस्लिम मुख्य न्यायाधीश बने थे। और 16 दिसंबर 1970 को वे अपने पद से सेवानिवृत्त हुए थे, ये आप लोग याद रखिएगा। इसके बाद उन्होंने कुछ समय के लिए देश के कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में भी काम किया। देखिए जब आप देखते हैं कि राष्ट्रपति यानी कि आप देखिए राष्ट्रपति पद पर ना हो, उपराष्ट्रपति पद पर ना हो, तो आप देखते हैं कि जो भारत का जो मुख्य न्यायाधीश होता है ना, वो संभालता है पद। सेवानिवृत्ति के बाद वह भारत के उपराष्ट्रपति के रूप में भी निर्वाचित किए गए थे। वह भारत के छठे उपराष्ट्रपति भी रहे हैं। ठीक है, इनकी हिदायतुल्लाह की अगर किताबों की बात करें तो एशिया पब्लिशिंग हाउस द्वारा प्रकाशित भारतीय लोकतंत्र और न्यायिक प्रणाली 1966 में इनकी किताब आई थी। भारतीय संविधान का पांचवी और छठी अनुसूची अशोक पब्लिशिंग हाउस के द्वारा ये जारी की गई थी। My own boss well Wells जीवनी थी इनकी, अर्नाल्ड हेमत के द्वारा 1980 में लाई गई थी। और एडिटर मुल्ला मोहम्मदन लॉ आया था। भारत के संवैधानिक अधिकार bar council of India trust उन्नीस सौ चौरासी में, संपत्ति का अधिकार और भारत संविधान, भारतीय संविधान कलकत्ता यूनिवर्सिटी उन्नीस सौ चौरासी में, कॉमर्शियल लॉ पर justice hidayatullah Deep and Deep उन्नीस सौ बयासी में आई थी ये किताब। और आप देखेंगे कि दक्षिण पश्चिम अफ्रीका केस उन्नीस सौ सड़सठ में एशिया पब्लिशिंग हाउस द्वारा प्रकाशित की गई थी। संवैधानिक संवैधानिक संसदीय अभ्यास के लिए नेशनल पब्लिशिंग हाउस द्वारा न्यायिक विधि किताब का प्रकाशन किया गया था 1970 में। जज विविध संग्रह एन एम त्रिपाठी ने उन्नीस सौ बहत्तर में, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका और भारत ऑल इंडिया रिपोर्टर 1977 में, एक जज का विविध संग्रह दूसरा संस्करण एन एम त्रिपाठी ने उन्नीस सौ बहत्तर में। और इन्हें कुछ सम्मान और पुरस्कार भी मिले। जब आप अच्छा काम करेंगे तो स्वाभाविक सी बात है कि आपको पुरस्कार भी मिलेंगे। Officer of the order of British Empire, order of the Yugoslav flag with सस 1970 में, फिलकांसा का बड़ा मेडल और फलक 1970 में, मार्क द्वीन का शूरवीर 1971 में, proud past alumni Lincoln Inn bencher का सम्मान भी मिला था इन्हें।
President of honour and of court society Bharat, war services villa 1948 में, मनीला शहर के मुख्य और प्रतिष्ठित व्यक्ति 1971 में, शिरोमणि अवार्ड 1986 में, आर्किटेक्ट ऑफ इंडिया अवार्ड 1987 में, बनारस हिंदू हिंदू यूनिवर्सिटी का दस दस दशरथमल सिंघवी मेमोरियल अवार्ड भी इन्हें मिला था। और फिर आप देखते हैं कि इनका अंतिम समय आता है और 18 सितंबर 18 सितंबर उन्नीस सौ बानवे को मोहम्मद हिदायतुल्लाह की डेथ हो गई थी और उन्हें एक प्रख्यात विधिवेत्ता, विद्वान, शिक्षाविद, लेखक और भाषाविद के रूप में माना जाता है। वह भारत के पहले मुख्य मुस्लिम मुख्य न्यायाधीश थे और जस्टिस हिदायतुल्लाह एकमात्र व्यक्ति थे जिन्होंने भारत के राष्ट्रपति, भारत के उपराष्ट्रपति और भारत के मुख्य न्यायाधीश सभी तीन शीर्ष पदों को धारण किया था। तो ये कहानी किसकी है? मोहम्मद हिदायतुल्लाह की है, ठीक है। और इस तरह के जो भी हमारे देश के महापुरुष रहे हैं, जो राष्ट्रपति के पद पर रहे हैं, उपराष्ट्रपति के पद पर रहे हैं, तो इनके बारे में हम लोग बात करते रहेंगे, ठीक।